Welcome to our YouTube channel. Guys एक बार फिर से आपका अपने इस परिवार में स्वागत है। गाइस आज की वीडियो में बात करने वाले हैं upnhm 17000 waiting list को लेकर। गाइस जैसा आप सभी लोग जानते हैं 26 तारीख को लखनऊ चलो अभियान था, 26 जून को। वहाँ पे जाने के बाद हमें एक्चुअल में चीज़ें पता आई वेटिंग लिस्ट को लेकर। उसके बाद 27 को ही हम लोगों ने डेट डिसाइड कर लिया कि अ, लेटर भेजो अभियान। और लेटर भेजो अभियान में आप लोगों ने इतना ज़्यादा सपोर्ट किया, मतलब गदर ही मचा दिया यार। ऐसे ही सपोर्ट अगर आप लोग पहले बनाए होते तो आज ये चीज़ें नहीं देखने को मिलता। अब तक आपकी वेटिंग लिस्ट क्लियर हो गई। और गाइस जिस तरीके से आपने एफर्ट लगाया, जितने आपके मैसेज आए, लेटर आपने भेजा है, अगर वो लेटर पहुंच जाता है तो बहुत बड़ी बात हो जाती है। इतने लेटर में तो क्या से क्या हो जाता है। अगर आपने सही तरीके से एड्रेस को फिल किया है तो ज़रूर आपकी बात को सुनी जाएगी, ठीक है। और भारी मात्रा में आप लोगों ने लेटर भेजा है, लगभग 30 से 40 लेटर भेजे गए हैं। आप लोगों के मैसेज को देखते हुए हमने काउंट किया है, लगभग 30 से 40 लोगों ने फॉरवर्ड किया है लेटर, ठीक है। तो आज आ, आप लोगों ने गदर मचा दिया है और ऐसे ही प्रयास लगातार हमको बनाए के रखना है। आगे का क्या प्लान है हम सब कुछ डिटेल में इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। रुकना नहीं है, लगातार प्रयास जारी रहेगा। सीएम तक बात अपनी पहुंचानी है upnhm 17000 waiting list को लेकर। गाइस मैं मानता हूं बहुत बड़ी जॉब नहीं है, ठीक है, बहुत लेवल पे आपको नहीं ये चीज़ पोस्ट मिलने वाली है, लेकिन हाँ यहाँ पे एक बेरोज़गार स्टूडेंट के हक की बात हो जाती है और ये अपना हक है, ठीक है। हम लोग अपना हक मांग रहे हैं, किसी से भीख नहीं मांग रहे हैं, ठीक है। और वेटिंग लिस्ट जब नोटिफिकेशन में मेंशन किया गया है कि वेटिंग लिस्ट का प्रावधान किया गया है, तो वेटिंग लिस्ट क्लियर करने में क्या दिक्कत हो रही है। और उससे भी ज़्यादा तो गाइस देखिए कमेंट अभी भी लगातार आ रहे हैं, जिस तरीके से वो मैं कमेंट दिखाऊंगा आपको, ठीक है। अपनी बात सीएम तक पहुंचनी चाहिए, अगर सीएम तक बात पहुंच गई। देखिए गाइस कुछ लोग बोल रहे हैं वेटिंग क्लियर नहीं होती, क्लियर नहीं करता है एनएचएम, तो इसी के लिए तो प्रयास किया जा रहा है। क्यों नहीं करता भाई, क्यों नहीं करता है? आप भर्ती दिखाते हो कि हम 17,000 दे रहे हैं, लेकिन ज्वाइनिंग लेते हैं 8,000 और आप काउंटिंग में डाल देंगे कि 17,000 हमने भर्ती निकाला था। मतलब बेवकूफ़ ये तो बनाना हुआ ना आप जनता, मतलब स्टूडेंट को बेवकूफ़ आप बना रहे हो, जो भविष्य है देश का, उन उनको बेवकूफ़ बना रहे हैं कि हम इतना भर्ती दिए हैं। तो ज्ञानी प्राणी कुछ ऐसे भरे पड़े रहते हैं, हर जगह रहते हैं जो निगेटिविटी फैलाते हैं, ठीक है। इनका काम ही है ये तो ना पढ़ अपना खुद पढ़ाई पे ध्यान देते हैं और ना ही दूसरों को पढ़ने देते हैं, बस इनका काम है निगेटिविटी फैलाना सभी जगह। इनका कमेंट आता है क्या वेटिंग लिस्ट नहीं आएगा, बस दूसरों को डिप्रेशन में क्यों डाल रहा है। भाई तुम डिप्रेशन से बचे रहो, दूसरे लोग नहीं जा रहे हैं, तुम खुद जा रहे हो डिप्रेशन में, ठीक है। ऑफिशियल रिपोर्ट तो नहीं आई है और तुम क्या ब्रजेश पाठक हो जो ये बोल रहे हो कि वेटिंग लिस्ट का रिजल्ट नहीं आएगा? गलत जानकारी मत दो भैया, मैं नहीं बोल रहा हूँ, जब वहाँ पे लखनऊ गए थे सभी लोग 26 तारीख को ब्रजेश पाठक जी सीएम जी के दरबार में भी गए थे और एनएचएम ऑफिस में भी गए थे। पहले तो वीडियो पूरा देख लिया करो, तब जाके कमेंट किया करो तुम, ठीक है। उस वीडियो में मैंने बताया था, ये जो वीडियो डाला है उसमें मैंने आरटीआई का भी रिप्लाई तुमको दिखाया है कि देख लो, आरटीआई की रिप्लाई में भी ये चीज़ लिखा है कि जब तक ऊपर से आदेश नहीं आएगा तब तक हम वेटिंग लिस्ट क्लियर नहीं हो सकती है। अगर ऊपर से आदेश आ जाता है तो वेटिंग लिस्ट क्लियर की जा सकती है। आपको आरटीआई की रिप्लाई में मैंने दिखाया था, जो आरटीआई लगाया गया था, आरटीआई की रिप्लाई में ये मेंशन है कि upnhm 17000 की प्रतिशत सूची आदेश आने पे जारी की जा सकती है, ठीक है। और यही चीज़ एमडी मैम ने भी बताया, एनएचएम ऑफिस में जो कैंडिडेट गए थे एमडी मैम से मिले, एमडी मैम ने भी यही बताया है कि हम लोग कुछ दिन इंतज़ार करेंगे, अगर ऊपर से आदेश आता है तो वेटिंग लिस्ट क्लियर करेंगे, नहीं तो इसका इसको क्लोज कर देंगे। और तुम घर पे सोए रहते हो, तुरंत आके वीडियो देखते हो और कमेंट करके चले जाते हो, तुमको तो कुछ पता ही नहीं है। एक और लोग हैं, बहन लोग हैं, फ़िलहाल बहन की रिस्पेक्ट हम बहुत ही ज़्यादा करते हैं। देखिए ये कमेंट क्या कर रही हैं, ये भी पहली बार वीडियो पे आए हैं, बस सोते हुए आए और तुरंत आके कमेंट कर दी। वीडियो को देख नहीं रहे हैं कि क्या बोला जा रहा है, क्या उसमें बताया जा रहा है, बस आके हैं थंबनेल देखें, हैं ये क्या वेटिंग लिस्ट क्या बोला है क्या नहीं, सुनना नहीं है भैया, कमेंट करके जाओ सीधा से। ये क्यों ये क्यों लिख रही हैं, ये क्यों वीडियो बना रहे वेटिंग लिस्ट की, उसकी वेबसाइट तो पहले ही क्लोज हो गई। अरे भैया वेबसाइट कब क्लोज हो गई थी, किस दुनिया आप सो ही रहे हैं तो क्या होगा, सोते रहेंगे भैया। कहाँ नोटिफिकेशन दिखाओ एनएचएम का ढूंढ के मुझे कि ऑफिशियल वेबसाइट पे आया है कि ये भर्ती क्लोज हो रही है, ऐसा कोई नोटिस है आपने देखा ऑफिशियल वेबसाइट पे? बिल्कुल नहीं देखा है। हाँ, एक फेक नोटिस वायरल हुई थी, ठीक है, फेक वो एडिट किया हुआ था। देखिए जब भर्ती क्लोज होगी तो वेबसाइट पे आपको आ जाएगा, जैसे एस टी एल एस का क्लोज हुआ, उनतीस सौ प्लस भर्ती का क्लोज हुआ, सबका नोटिस उन्होंने डाला है। अगर एन एच एम 17000 का भी जिस दिन क्लोज होगा उस दिन भी नोटिस आ जाएगा कि एन एच एम 17000 भर्ती को क्लोज कर दिया जा रहा है। बस इतना आपको मेंशन करते हुए ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएगा, ठीक है। अब ये सोते हुए बोल रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं कि वेबसाइट तो पहले ही क्लोज हो गई है, क्यों सबका टाइम ख़राब कर रहे हो, अपना टाइम आप बचा के रखिए, ठीक है। सब सबको पता है क्या चीज़ें हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। और देखिए एक कमेंट आया था आशुतोष त्रिपाठी का, बहुत ही अच्छा कमेंट इनका था और लगभग इन्होंने पहली बार शायद कमेंट किया है मेरे वीडियो में, पहला कमेंट इनका आया है, ठीक है। और इस कमेंट को मैंने देखा, मुझे बहुत अच्छा लगा, ठीक है, इसलिए मैं इस कमेंट को ले लिया है। इन्होंने क्या कमेंट किया है, जीवन में मैंने एक चीज़ बहुत अनुभव किया है कि आप जैसे यूट्यूबर मैंने कभी नहीं देख, देखा, जो बिना निस्वार्थ भाव से सबके लिए लड़ रहा है, जिसके मन में कोई स्वार्थ नहीं, हमेशा सत्रह हज़ार भर्ती को क्लियर करवाया आपने, उसके बाद वेटिंग के लिए लड़ाई लड़ रहे हो, आपका कोई स्वार्थ नहीं है, ऐसे इंसान को सलाम है मुझे। इनका मैंने चेक किया, ये कमेंट नहीं करते हैं, वीडियो देखते होंगे वो अलग की बात है, लेकिन कमेंट नहीं करते। आज इन्होंने कमेंट किया, इतना अच्छा कमेंट किया कि दिल खुश हो गया। तो आशुतोष त्रिपाठी जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने आ, हमें समझा, ठीक है, इस काबिल समझा। तो गाइज़ जो आपके कमेंट आ रहे हैं कि nhm waiting list नहीं क्लियर करती है, तो भैया ऐसा कहाँ आपने देख लिया कि nhm waiting list नहीं क्लियर करती है? एन एच एम करती है सिचुएशन के हिसाब से। जब भर्ती, अब जैसे चार भर्ती आई, चार चार वैकेंसी निकल के आई है, ठीक है, चार वैकेंसी निकल के एन एच एम एक एग्जाम्पल के रूप में समझ लो, नहीं तो आप बोलोगे कि चार भर्ती कहाँ आई थी, एक उदाहरण दे रहा हूँ, ठीक है। चार भर्ती निकल के आई है और चार पे चारों ज्वाइनिंग ले लिया गया है, आ, कोई सीट नहीं खाली है, तो उसकी वेटिंग लिस्ट कहाँ से क्लियर होगी? वो अलग की बात है। चार वैकेंसी है और चार शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं, तीन वेटिंग लिस्ट बना, जिसका तीन गुना बारह वेटिंग लिस्ट बना दिया गया है। अब ये सीटें चारों पे लोग ज्वाइनिंग कर लिए, कोई नहीं छोड़ा है, तो वेटिंग लिस्ट कहाँ से क्लियर होगी? नहीं होगी ना। जब सीटें खाली होती हैं तभी क्लियर होती है। जैसे सी एच ओ की भर्ती में हुआ और एस टी एल एस के एल टी वाले वैकेंसी में भी हुआ है। 2019 की जब भर्ती आई थी, मुझे याद है, ठीक है, उस टाइम भी मैं एन एच एम को लेकर देख रहा था, तो उस टाइम भी वीडियो में बनाया हूँ, और आज से नहीं 2019 से फॉलो कर रहा हूँ एन एच एम को। उस टाइम भी वेटिंग लिस्ट क्लियर हुई थी। pharmacist की ज़्यादा भर्ती नहीं, लगभग बारह तेरह भर्ती निकल के आई थी, और भी पोस्ट की भर्तियाँ आई थी, एन एम का भी आई थी, तो जितनी भर्तियाँ खाली थी उन पर वेटिंग लिस्ट क्लियर हुई है, ठीक है। अब अलग की बात है, एक लिस्ट आती है, दो लिस्ट आती है, तीन लिस्ट आती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जैसे फर्स्ट लिस्ट में ही कंप्लीट हो गया तो दूसरी लिस्ट नहीं आएगी, मतलब सिचुएशन के हिसाब से ये लोग क्लियर करते हैं, और नहीं करते तो फिर नोटिफिकेशन में क्यों लिख रखा है, और नहीं करते तो क्या आप अपने हक के लिए लड़ोगे नहीं? ये गलत नहीं हो रहा है आपके साथ? आपके साथ गलत नहीं हो रहा, इसके इसी को सुधार करने के लिए तो हम लोग प्रयास कर रहे हैं। nhm waiting list नहीं करते हैं, आपकी बात मान लेते हैं, नहीं करते हैं तो क्यों नहीं करते हैं? जब नहीं करते हैं तो नोटिफिकेशन में क्यों वेटिंग लिस्ट का प्रावधान किए हैं? क्या आपको इस चीज़ को सुधारना नहीं है? क्या आपको अपने हक के लिए लड़ना नहीं है? क्या आपको बस ऐसे ही देखना, आ, अपने तमाशा देखता आ, देख देखना पसंद है कि चलिए सत्रह हज़ार भर्ती आई है, भर्ती के नाम पे वेटिंग लिस्ट का प्रावधान करते हैं तीन गुना, लेकिन वेटिंग लिस्ट क्लियर नहीं होगी, आपका नाम दिखा दिया जाएगा कि आप वेटिंग लिस्टेड में हो, आप इंतज़ार करते रहे हो, कब भर्ती क्लोज हो गई आपको खुद भी नहीं पता चलेगा। इस चीज़ को सुधार नहीं करोगे, बस आके कमेंट कर देते हो एन एच एम कभी वेटिंग लिस्ट नहीं क्लियर करती है। क्यों नहीं करती है भैया? जब नहीं करती है तो प्रावधान क्यों किया गया है नोटिफिकेशन में? क्यों हमको बेवकूफ़ बनाया जा रहा है कि वेटिंग लिस्ट बनती है, वेटिंग लिस्ट तीन गुना बनाएंगे? क्यों वेटिंग लिस्ट में हमें डाला जाता है?
उसी चीज़ को सुधार करने के लिए तो प्रयास किया जा रहा है लगातार। गाइज़ आप लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पांस किया लेटर भेजो अभियान में। लगभग आप लोग फ़ोटो भेजे हैं, अगर इतना फ़ोटो पहुंच गया होगा देख सकते हैं आप, ठीक है। ये सारे फ़ोटो आपने कोई लेटर का भेजा है, कोई तो अपना जो स्टिकर मिलता है, ठीक है, कोड को ही भेजा है, देख सकते हैं। बहुत सारा लेटर आपने भेजा है, ब्रजेश पाठक जी को भेजा है और आपने उप जो उप मुख्यमंत्री हैं ब्रजेश पाठक और जो मुख्यमंत्री हैं सीएम योगी आदित्यनाथ, इनको भेजा है, ठीक है। सभी ने लेटर भेजा है, बहुत भारी संख्या में देख सकते हैं आप, ठीक है। और भी तो कई लोगों का हम दिखा नहीं रहे हैं फ़ोटो, बहुत सारा आप लोगों ने भेजा है। अब पता नहीं वो लेटर भेजे हैं कि नहीं, कि बस ऐसे ही लिख के हमारे पास फ़ोटो भेज दिए हैं। लेकिन जो भी है गाइज, अगर इतना आप लोगों ने प्रयास किया है, अगर इतना ही लेटर उन तक पहुंच जाता है तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी, तुरंत संज्ञान में ले लिया जाएगा। बस देरी है उन तक पहुंचने में, और अभी भी हमको प्रयास करना पड़ेगा, लगातार करना पड़ेगा, ठीक है। कोशिश करिए अपने संसद से मिलिए, संसद के द्वारा उन तक बात पहुंचाने की कोशिश करिए, उनसे पता करिए कि सीएम योगी आदित्यनाथ जी का दौरा कहाँ पे है, कहाँ पे वो मिल सकते हैं, ताकि हम लोग एक बार उनके पास जाके face to face to face मिलें, बात उनसे कर पाएँ, ठीक है। बाकी जनता दरबार जानते हुए जनता दरबार में वो नहीं मिल पाते हैं, ठीक है। लेकिन अलग से कब कभी उनका दौरा रहेगा तो वहाँ पे जाके मिलना पॉसिबल हो सकता है। जैसे अब गोरखपुर में जनता दरबार लगाते हैं तो वहाँ पे वो लोग मिलते, वहाँ पे वो मिलते हैं सभी से, समय देते हैं। तो गाइज़ आगे का जो प्लान है नेक्स्ट हमारा फिर से लखनऊ चलो अभियान, और इस बार हमको ब्रजेश पाठक जी से मिलना है, उनसे रिक्वेस्ट करना है। और जब तक वो लोग वो Brajesh Pathak on the spot जब तक हमारी बात एनएचएम में नहीं पहुंचा देंगे, ऑन द स्पॉट कॉल पे बात नहीं पहुंचा सक देते हैं, तब तक हमको हटना नहीं है, इस बार वहीं पे खड़े रहना है, ठीक है। उनसे रिक्वेस्ट करना है, सर हम नहीं जाएंगे जब तक आप हमारी बात को एनएचएम तक नहीं पहुंचाएंगे। एमडी मैम के पास आप अभी भी कॉल, अभी तुरंत कॉल करिए, नंबर होगा, तुरंत बताइए कि वेटिंग लिस्ट क्लियर करवाइए, जैसे एक बार उन्होंने किया था, बहुत पहले किया था, ऑन द स्पॉट कॉल पे ही कर दिया था काम। तो इस बार भी हमको रिक्वेस्ट करना है, हटना ही नहीं है, पैर पे गिर जाना है, ठीक है। डेट क्या रहेगी इस बार लखनऊ चलो अभियान को 2 जुलाई, ठीक है। दो स्थान पे हमको चलना है। पहला स्थान ब्रजेश पाठक जी का आवास, एड्रेस देख लीजिए, एड्रेस में बहुत कंफ्यूजन होता है आप लोगों को, एड्रेस भी लिख दिए हैं, B one fifty eight sector A, Mahanagar, Lucknow, जो आपका कालिदास मार्ग पे पड़ता है, ठीक है। यहाँ पे हमको 8 बजे पहुँचना है। उसके बाद सीएम जी का एड्रेस जो रहेगा, योगी आदित्यनाथ माननीय मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश, सी फोर्टी महानगर, मुख्यमंत्री आवास भवन, यहाँ पे 10 बजे हमको पहुँचना है, ठीक है। यहाँ पे पहुँचना है, ज्ञापन देना है, दोनों लोगों को ज्ञापन देना है। अगर उनको मुलाकात हो जाती है, ठीक है, सीएम जी से, तो उनसे अनुरोध भी करना है कि हमारे बारे में सोचा जाए।
और गाइस जब तक डेट वो आ नहीं जाता दो जून, ठीक, दो जुलाई, ठीक है, तो आपको अभी से आज से ये काम करना शुरू करना है। क्या भैया, यूट्यूब पर आ, सभी यूट्यूबर को लखनऊ चलो अभियान के बारे में वीडियो बनाने के लिए कमेंट करें, उनको डेट के साथ कि दो जुलाई को लखनऊ चलो अभियान है, किसके लिए, UP NHM 17000 waiting list क्लियर करवाने के लिए। इसके रिगार्डिंग आप वीडियो बनाएं और बच्चों को बताएं, ठीक है। गाइस देखिए, जब आपका रिजल्ट नहीं डिक्लेयर होता, डिक्लेयर हो रहा था, उसके लिए हम लोगों ने पूरा यूट्यूब पे एकदम आ, क्या ही बताएं, जिस जो भी आ, वीडियो बना रहा था यही लखनऊ चलो अभियान, लखनऊ चलो अभियान, सभी ने वीडियो बना दिया था और बहुत ज़्यादा आप लोगों ने कमेंट किया था, तब जाके लोगों ने वीडियो बनाया था। तो उस समय इतनी चीज़ें हाईलाइट हो गई थी कि मीडिया को बताने की ज़रूरत ही नहीं थी, ऑटोमेटिक हमारी बात मीडिया तक पहुंच गई थी। न्यूज़पेपर के कटिंग में भी आ गया था, फ़ोटो वगैरह खुद आया था कि इतने लोग गए थे एनएचएम ऑफिस में, ये चीज़ किए, ठीक है, सब कुछ आ गया था। तो इस बार भी हमको हाईलाइट करना है, लोगों के वीडियो पे जाके कमेंट करना है। जैसे दो, एक दो यूट्यूबर का मैं नाम ले ले रहा हूँ, जैसे डॉक्टर अनुज प्रजापति डेली वीडियो बनाते रहते हैं वेटिंग लिस्ट को लेकर, इन पे जाके कमेंट करिए, भर भर के कमेंट करिए कि भैया यार एक वीडियो और बनाओ वेटिंग लिस्ट क्लियर करवाने के लिए, लखनऊ चलो अभियान है, इस पे वीडियो बनाओ, ठीक है। और नंबर हो तो नंबर पे व्हाट्सअप करो, मुझे फॉरवर्ड करो, मैं बात करता हूँ। इतना तो आप लोग कर सकते हैं। और अपने सभी साथी जो UP NHM 17000 का फॉर्म अप्लाई किया है, ठीक है, उनको प्रेरित करें चलने के लिए। वेटिंग लिस्ट में नाम है तो उनसे बोलिए कि भैया चलो यार, ठीक है, अपने भविष्य की बात है, क्या पता वेटिंग लिस्ट क्लियर हो जाए और एनएचएम में ज्वाइनिंग होने के बाद हो सकता है आने वाले समय में परमानेंट ही कर दिया जाए संविदा वालों को, क्योंकि इस पर भी बहुत लंबे समय से बात चल रही है, लोग प्रोटेस्ट भी करते हैं संविदा कर्मी जा जा के समय पे, तो चीज़ें कुछ भी हो सकता है। और ये अपनी बात मीडिया तक पहुंचाने की कोशिश करें। अगर आपके पहचान में कोई मीडिया वाला है, ठीक है, पत्रकार है, तो उन तक बात पहुंचाएं कि हम लोग छब्बीस तारीख से ही लगातार प्रयास कर रहे हैं एनएचएम 17000 वेटिंग लिस्ट क्लियर करवाने हेतु। पहले हमने एनएचएम ऑफिस में गए, ठीक है, फिर उसके बाद पत्र भेजो अभियान वाला चलाया, अब लखनऊ चलो अभियान फिर से चला रहे हैं। तो ये सभी चीज़ें बताएं, ठीक है। उम्मीद करते हैं चीज़ें आप समझ रहे होंगे और अच्छे से फॉलो करते जाएंगे, जैसे हम बता रहे हैं वैसे फॉलो करते जाएंगे। और भूलना आप लोग बिल्कुल भूलना नहीं है, ठीक है। डेट याद रखना है, दो जुलाई, दो जुलाई, ठीक है, दो जुलाई 2024 दिन मंगलवार पड़ रहा है। स्थान ब्रिजेश पाठक जी, लखनऊ चलो अभियान है, ठीक है, लखनऊ चलो अभियान। सब लोग इस बार ज़्यादा से संख्या में पहुँचे, 10-12 लोगों से काम नहीं चलेगा, क्योंकि भैया अब की बार एमडी मैम ने तो साफ मना कर दिया है कि जब तक आदेश नहीं आएगा तब तक हम वेटिंग लिस्ट नहीं क्लियर की जा सकती है। अगर ऊपर से आदेश आता है तो वेटिंग लिस्ट क्लियर करेंगे। फिर उनसे पूछा गया क्या मैम सीटें नहीं है, तो उन्होंने बोला नहीं सीटें तो खाली हैं, आधे से ज़्यादा सीटें खाली हैं, लेकिन हम वेटिंग लिस्ट नहीं क्लियर करेंगे।
ऐसा उन्होंने बोला है। तो आपको अब तो चलना ही पड़ेगा, अब तो आपकी आंखें खुल जानी चाहिए कि आपके साथ गलत हो रहा है। जब waiting list ही नहीं क्लियर करना था तो भैया प्रोग्राम वाइज आपने एग्ज़ाम क्यों कंडक्ट करवाया, प्रोग्राम वाइज आपने रिजल्ट क्यों दिया? एक ही कॉमन एग्ज़ाम लेते और उसी के आधार पे मेरिट बना देते आप। हर एक प्रोग्राम की कट ऑफ आपने अलग जारी किया है और एक ही लड़का, एक ही कैंडिडेट जो है पांच रिजल्ट लेके बैठा है और इसको ज्वाइनिंग एक ही में लेना है, तो ये चार लोगों का नुकसान किया कि नहीं किया? मतलब चार सीटों का नुकसान हुआ कि नहीं हुआ? मतलब आप लोग एक नंबर से जो बाहर हुए हैं, दो नंबर से जो बाहर हुए हैं, तो आप लोगों का तो सिलेक्शन समझ लीजिए हुआ था, लेकिन इनके सिस्टम की वजह से आप बाहर हो गए हैं। ऐसा कैसे काम चलने वाला है भैया? उम्मीद करते हैं चीज़ें आप समझ रहे होंगे और ठीक है, जो बताया जा रहा है उस चीज़ को समझेंगे और आगे अपना जो प्रयास है भारी संख्या में लखनऊ चलो अभियान का भारी संख्या में साथ देंगे। और बहुत देखिए ग्रुप में जो लोग पता नहीं क्या करने आते हैं, आते हैं तुरंत लेफ्ट हो जाते हैं, जुड़ेंगे लेफ्ट हो जाते हैं। अरे भैया ग्रुप का नोटिफिकेशन अगर आपको मैसेज से प्रॉब्लम हो रहा है तो उसको म्यूट कर दीजिए नोटिफिकेशन को, जब ज़रूरत पड़ेगी तब ओपन करके देख लीजिए क्या मैसेज आया है, क्या चल रहा है ग्रुप में। म्यूट करना तो आता ही होगा, नहीं आता है तो यूट्यूब है, यूट्यूब पे सर्च कर लीजिए कैसे ग्रुप म्यूट का नोटिफिकेशन म्यूट किया जाता है। बस मैसेज की वजह से आप लेफ्ट हो जाते हो, जब ज़रूरत पड़ती है फिर ज्वाइन कर लेते हो। ये आ, थोड़ी नहीं चलेगा। अब लिमिट है, एक हज़ार बारह लोग ग्रुप में जुड़ सकते हैं, उतना लोग हैं। एक बार लेफ्ट हो जाओगे तो दोबारा नहीं ऐड हो पाओगे। मैं ऐड कर देता हूँ, देखता हूँ रिक्वेस्ट आपका आया है तो कोशिश करता हूँ दूसरों को बाहर करके फिर आपको मैं ज्वाइन करता हूँ। उम्मीद करते हैं गाइज़ आप चीज़ों को समझ गए होंगे, ठीक है। और देखिए दो जुलाई को मैं आ रहा हूँ, शत प्रतिशत आ रहा हूँ, चाहे जो भी हो जाए कैसे भी हो जाए मैं आने आऊँगा, ठीक है। आप लोगों के साथ चलूँगा इस बार, ठीक है। छब्बीस तारीख का जो आ, देख लिया हमने, लेकिन इस बार नहीं होगा, ठीक है। इस बार चलेंगे साथ में, आप लोग कोशिश करिएगा भारी से भारी संख्या में आने का, ठीक है। उम्मीद करते हैं चीज़ें आप समझ रहे होंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।